किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़। आप देख रहे हैं D farming YouTube चैनल। बरसात होते ही किसान भाई सोयाबीन की बोवनी में जुट जाते हैं, लेकिन सोयाबीन की बुआई से पहले भी एक ऐसा काम मैं जो इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ, ये काम करना ज़रूरी होता है। अगर आप ये काम समय पर कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर आप सोयाबीन की खेती से अधिक उपज उत्पादन ले सकते हैं। इस वीडियो में आखिर तक बने रहिए। पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी का निशान आया है उसे ज़रूर चालू करें ताकि आपको हमारी हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन के द्वारा जानकारी मिल पाए। किसान भाइयों, सोयाबीन की बुवाई का जो सही समय होता है वो जून अंतिम सप्ताह से जुलाई के प्रथम सप्ताह के बीच में होता है। यानी कि जब आपके क्षेत्र में अच्छी बरसात हो जाए उसके बाद आप सोयाबीन की बुवाई करें। अगर आप सीड ड्रिल से सोयाबीन की बुवाई कर रहे हैं तो ज़्यादा गहराई पर आपको बीज नहीं डालना है। इसके अलावा सोयाबीन की बुवाई से पहले एक ज़रूरी काम है जो आपको करना है। अगर आप ये काम करेंगे तो आपको कई सारे फ़ायदे मिलेंगे। किसान भाइयों, सोयाबीन की बुवाई से पहले आप जो भी वैरायटी चयन कर रहे हैं, जैसे कि बी ए जे एस बीस चौंतीस या कुछ अन्य वैरायटियाँ जो प्रचलित हुई है, उनका अगर आप चयन कर रहे हैं तो सोयाबीन के अंकुरण की जांच आप बुवाई से पहले ही कर ले, यानी कि सोयाबीन का अंकुरण परीक्षण। बहुत से किसान भाई बिना अंकुरण परीक्षण किए ही सोयाबीन की बुवाई कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि सभी बीज अंकुरित नहीं हो पाते हैं। जो संतुलित बीज दर हम डालते हैं उसमें कुछ बीज अंकुरित नहीं होते हैं, जिससे हमारे खेत में पौधे भी दूर दूर हो जाते हैं। शुरुआत में ही फसल कमज़ोर नज़र आती है। इसलिए आप बुवाई से पहले ही जब आप गर्मी के दिनों में फ्री रहते हैं उसी समय आप सोयाबीन का अंकुरण जांच लें, जिससे आपको पता चल जाएगा कि हमारे सोयाबीन की जो वैरायटी हम लगा रहे हैं उसमें कितना अंकुरण होगा, किस प्रकार से हमें बीज दर डालना होगी। अंकुरण परीक्षण जांचने के तरीके की बात करें तो किसान भाइयों बहुत ही आसान तरीका है। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, आपको एक जूट की टाट लेनी है, उस पर आपको सोयाबीन के बीज गिनकर डाल देने हैं। जैसा कि आप अगर दो अलग-अलग वैरायटियों का अंकुरण जांच रहे हैं तो अलग-अलग साइड पर आप उन वैरायटियों की बीजों की संख्या को गिनकर उस पर रख दे। उसके बाद टाट से उनको ढक दे। दो दिन तक आपको उस पर हल्की सिंचाई यानी कि नमी बनाए रखना है। आप उस पर पानी छिड़काव करते रहे और टाट को पूरी गीली रखें। दो दिन बाद आप देखेंगे कि आपके सोयाबीन का अंकुरण हो जाएगा। अगर आपकी वैरायटी में अच्छे से अंकुरण होता है तो आप आसानी से जांच सकेंगे, और अगर आपके सोयाबीन के बीजों का अंकुरण नहीं हुआ है तो आपको उसमें पता चल जाएगा। आपको लगभग इस टाट को भिगोकर लगभग बयालीस घंटे या अड़तालीस घंटे तक रखना है, यानी कि दो दिन तक आप इसको भिगोकर रखें और आपको पता चल जाएगा कि हमारे सोयाबीन में अंकुरण कितना हुआ है। आसानी से आप घर पर सोयाबीन के अंकुरण की जांच कर सकते हैं, जिससे आप जब भी बुवाई करेंगे तो आपको आसानी रहेगी कि हमें कितना बीज अपने खेत में डालना है, कितने पौधे उगेंगे। अगर आपके सोयाबीन के अंकुरण का पूरी तरह से रिजल्ट आपको नहीं मिलता है तो आप अन्य वैरायटी का चयन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप सोयाबीन की बुवाई से पहले सोयाबीन के अंकुरण की जांच अवश्य करें, जिससे आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।